क्या आपको पता है कि कोरोरा की गिरफ्ट में अब इवा आ रहे हैं अगर नहीं पता है यह रिपोर्ट जरूर देखो तेजी से संक्तमित हो रहे इवा नहीं दिख रहे है लक्षन आपको पता है डबलू एचो ने हाल ही में इस बात को लेकर आदाह किया है साथ लाग केसों के अध्यन के बाद आई रिपोर्ट विस्तु स्वात संग्ठन द्वारा हाल ही जारी किये गए अलर्ट के बाद 20 से 40 साल के इवाउं को सचे क्मूनिती ज़रूत है अलर्ट के अंसार इवावर्ट तेजी से कोरोना की गिरफ्ट में आ रहा है साथ ही वह बुजुर्गों और विमारों के लिए भी खत्रा बना हुआ है तरसल तमाम उप्चाराधीन मरीजों में कोरोना संकमर के लख्षण नहीं दिखते हैं ऐसे के इवाउं में अधिक मिल लहे हैं लख्षणना होने के चलते उन्हीं इस बात का पता भी नहीं चल लहा है ऐसे में या इवाव बेफिक्र होकर भूंते हैं और दूसरों के लिए भी खत्रा बनते हैं मही महा में सरकार गौरा जारी आंकरों में देश के 40-50 प्रसत भीवा कुरोना पाश्टी थे इसकी एक बज़ा यह भी है कि देश में भुदूर्गों के मुकाबले भीवा आबादी अधिक है 27 संगठन ने 24 परवरी से 12 जुलाई के मत 60 लाग कुरोना केसों का अधिन किया इसके अंचार इन 5 माह में 15-24 साल की आई वर्ग में कुरोना का संकमर 3 दुना तक बढ़ा है एक दिन से लेकर 4 साल तक के बच्चों में कुरोना के मामले 0.3% से बढ़कर 2.2% तक पहुच गई हैं 5-14 साल तक के बच्चों में संकमर की दर 0.8% से बढ़कर 4.6% तक पहुच गई हैं इसी तरह 15 से 24 साल तक के बच्चों में संकमर की दर 4.5 प्रस्थ से बढ़कर 15 प्रस्थ तक पहुच गई है इंडियन मेडिकल एसोसियेशन के पूर पादिच डाक्टर राजपसोर टंडन कहते हैं कि नौकरी ब्यापार और तूसरे कामों के लिए जिवा घर से बाहर निकल रहे हैं वहां घुरुप में घूम रहे हैं और पार्टी कर रहे हैं इन हालातों में उनके कोरोना के चपेट में आने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं ऐसे में यदि कोई पुवा पॉज क्यों होता है पुवा दूतरों को भी प्रभावित कर रखता है लिहाजा पुवाओं को अधिक सावधानी बढ़ने की जरूरत है ACMO और कोरोना के नोडल अफसर डाक्टर टीके सिंग कहते हैं कि वाओं को हमेशा याद रखना चाहिए कि वह भी कोरोना के चपेट में आ सकते हैं इसलिए कोरोना पोटोकाल का पालन जरूर करें यदि उन्हें लक्षर दिखते हैं तो उन्हें उसका पुरन चश्ट कराना चाहिए इसे छिपाएं नहीं इसके अलावा वे पोटिट हेल्प लाइन पर फोन करके सलाह ले सकते हैं यदि बीमार महसूस करें तो खुद को आइसुलेट करते हुए जरूरी कदम उठाना चाहिए रोग प्रत्रोतर शम्ता को मद्बूत करने के लिए पॉस्टिक आहार और अच्छी नीन लेनी चाहिए यदि दो कोरोना पाजिटिव यवा बिना मास्क पहने 15 मिनट तक बात करते हैं और उनके बीच की दूरी तीन फिट से कम है तो वाँ क्लोज कांटेक्ट टाइम कहनाता है इसमें कोरोना की पर्याप्त दोट लूद हो जाती है ऐसे में खत्रा बन जाता है इसलिए यदि समय में अपनी बात कहकर दूर हो जाएं ऐसा करने से संकमर की दोश कम हो जाएगी खबर आपकी नजर हमारी देखते रहे आई इंडिया